चलिए अब राशि अनुसार बात कर लेते हैं। बारी आती है वृषभ राशि की। तो आज वृषभ राशि वाले govardhan puja पर भगवान कृष्ण की कैसे पूजा करें, क्या लगाए भोग, किस खास मंत्र का जाप करें, आइए जानते हैं और देखते हैं वृषभ राशि के लिए।
देखिए, आप खुश होइए वृषभ राशि के जातक, क्योंकि भगवान कृष्ण की भी वृषभ राशि है। आपकी वृषभ राशि है तो भगवान कृष्ण की भी वृषभ राशि है। दो राशियों में भगवान पैदा हुए, एक तो वृषभ राशि में श्री कृष्ण पैदा हुए और कर्क राशि में राम पैदा हुए। एक चंद्रमा की उच्च राशि है और एक चंद्रमा की स्व राशि है। तो आप लोगों के लिए तो ये गौरव का विषय है। कुछ तो गुण आपके अंदर भी आने चाहिए उनके। तो वृषभ राशि के लोग आज भगवान कृष्ण को govardhan puja पर और सब भोग लगाएं, उसके साथ सफ़ेद रसगुल्ले का भी भोग जरूर लगाएं। फल में केला, सेब, सूखे मेवे और तुलसी के पत्ते भी चढ़ाएं। पुरुष सूक्त के सोलह मंत्रों से भगवान कृष्ण की विधिवत पूजा करें। ओम सहस्र शीर्षा पुरुषः सहस्राक्ष सहस्रपात् स भूमिग्वं सर्वतः स्पृत्वा ततिष्ठ दशांगुलम। पुरुष य वेद सर्व यद्भूतं यच्च भाव्यम उतामृत शेषानो जदनेन्नातिरोहति। एतावानस्य महिमातो जायास्य पुरुषः सहजातो अत्यरिच्यत पश्चाद भूमिमथो पुर। देखिए, अगर आपके घर में लड्डू गोपाल हैं या भगवान श्री कृष्ण की प्रतिमा है तो उन्हें एक पीतल की थाली में रख लीजिए और दक्षिणावर्ती शंख में जल भर करके, फिर दूध भर करके, फिर गन्ने का रस भर करके, फिर शहद भर करके, फिर घी भर करके, फिर दही भर के पुरुष सूक्त के सोलह मंत्रों को पढ़ते हुए भगवान का अभिषेक करिए। अभिषेक के बाद शुद्ध जल से, गंगा जल से उनका स्नान कराइए और साफ कपड़े से उनकी प्रतिमा को अच्छे से पोंछिए श्रद्धापूर्वक। और उसके बाद उन्हें आप दिव्य वस्त्र धारण करवाएं, मुकुट धारण करवाएं, मोर पंख का मुकुट धारण करवाएं, आभूषण धारण करवाएं और उन्हें सिंहासन पर विराजमान करें। ये सब करने के बाद आपके पास जो भी सामर्थ्य है उस सामर्थ्य के अनुसार उनको नैवेद्य समर्पित करें, धूप दीप भी जलाएं। धूप दीप जलाने के बाद उन्हें नैवेद्य समर्पित करें, एक पान का पत्ता समर्पित करें और उसके बाद कपूर से आरती करें और उसके बाद मंत्र जप करें। ओम गोविंदाय नमः, ओम गोविंदाय नमः। अगर ज़्यादा नहीं कर सकते हैं तो कम से कम एक सौ आठ बार जरूर बोलिएगा, तभी ये आपके जीभ का भी आपके साथ आना साकार होगा। आज वृषभ राशि के जातक गाय को भीगी हुई चने की दाल जरूर खिलाना चाहिए और गौ माता को प्रणाम अवश्य करना चाहिए। अगर आप वृषभ राशि के जातक हैं और ये उपाय करेंगे तो आप विश्वास करिए आपकी मनोकामना तो पूरी होगी ही। इस भौतिक संसार में, इस लौकिक संसार में तो आपको सुख मिलेगा ही, आपका परलोक भी बनेगा, आपकी भा-, आपका भागवतिक रास्ता जो है वो भी प्रशस्त होगा।
ये नहीं है कि केवल यहीं आप सुख करेंगे, यहाँ के बाद भी जहाँ जाएंगे ना वहाँ भी आपको सुख मिलेगा। जय माँ विंध्यवासिनी।
चलिए आगे बढ़ाते हैं चर्चा को। तो govardhan puja के दिन गोबर का ही प्रयोग क्यों किया जाता है, क्यों गोबर से ही गोवर्धन पर्वत बनाया जाता है, अब इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण क्या है, चलिए अब ये पंडित जी से जानते हैं। पंडित जी, ये तो सवाल मेरे भी जहन में आता था कि आखिर क्यों गोबर का ही इस्तेमाल किया जाता है पूजा में।
देखो, सही बात यह है कि भारतवर्ष में आज जीडीपी आती है ना, कहते हैं कि चाइना की जीडीपी इतना है, अमेरिका की जीडीपी इतना है, भारत की जीडीपी इतना है।
हम्म। हाँ।
सारे देश के अर्थव्यवस्था का मूल्यांकन जीडीपी से होता है।
जी।
पहले प्राचीन भारत के जीडीपी को अगर नापा जाता था तो गाय से नापा जाता था। गोधन गजधन वाजिधन और रतन धन खान, जब आवे संतोष धन सब धन धूरि समान। गोधन, गाय से बड़ा कोई धन माना ही नहीं जाता था। भारत के अर्थशास्त्र की मेरुदंड गाय थी गोधन।
हम्म।
गाय से जो दूध दही प्राप्त होता था, उससे जो आर्थिक स्थिति बनती थी वो प्रमुख थी। गोधन, गजधन, इसके बाद हाथी धन, इसके बाद घोड़ा धन, गोधन, गजधन, बाजधन और रतन धन खान, उसके बाद रत्नों की खान।
ठीक। हम्म।
तब और जब आवे संतोष धन, सब धन धूल समान। और संतोष रूपी धन जब आ जाता है तो सारे धन की महत्ता खत्म हो जाती है।
खत्म हो जाती है, एग्जैक्टली।
तो गाय को चूंकि भारत में, भारतवर्ष में अर्थशास्त्र की मेरुदंड माना जाता है। आज भी पूजा विश्वास करो, अगर आपने एक बीस हजार की गैया खरीद ली और गैया ने संयोग से बछड़ी दे दी, तो उसकी बछड़ी पंद्रह महीने में गाय बन जाती है और पंद्रह महीने के बाद, नौ महीने के बाद वो माँ बन जाती है।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो बीस हज़ार की आपने गैया ली और चालीस हज़ार की बछड़ी उसने पैदा कर दी और उसके बच्चे हुए, मतलब पाँच साल में वो पूंजी चार गुने हो जाती है।
बिल्कुल।
अगर आपसे दैव रूठा नहीं है, अगर आप बदकिस्मत नहीं हैं, गाय बीमार नहीं हो रही है या गाय की देखभाल ठीक से हो रही है, तो ये बीस हज़ार रुपया आपका पाँच साल में एक लाख हो सकता है। ना कोई बैंक कर सकता है और ना कोई फिक्स डिपॉजिट कर सकता है।
बिल्कुल।
तो ये गाय हमारे अर्थशास्त्र का मेरुदंड है, तो इसलिए उसके गोबर की भी उपयोगिता है। तो अब मैं आपको govardhan puja के वैज्ञानिक महत्व के बारे में अपने बुद्धि के अनुसार बताना चाहूँगा। आप हो सकता है हमसे ज़्यादा जानते हो। आप सोचिए कि govardhan puja के दिन गोबर का प्रयोग क्यों किया जाता है।
मेरी सोच है कि गोबर से ही गोवर्धन पर्वत क्यों बनाया जाता है। बारिश में या बारिश के बाद बैक्टीरिया और वायरस से होने वाले रोगों में वृद्धि हो जाती है, ये आपको भी लगता होगा। इसमें हर घर में वायरल फैला हुआ है, बुखार से लोग परेशान हैं। तो गोबर एंटीबैक्टीरियल तत्व से भरपूर है जो कीटाणुओं को मारता है। ऐसे में आज के दिन घर के आंगन में गोबर से गोवर्धन बनाने के कारण घर में शुद्धता आती है, हानिकारक बैक्टीरिया का नाश होता है। अन्नकूट की सब्जी भी फाइबर से भरपूर होती है जो सेहत के लिए लाभकारी होती है। जब हमारे घरों की फर्श पक्की नहीं होती थी तब चाहे पूजा पाठ में सत्यनारायण की पूजा होती थी और चाहे कोई अनुष्ठान होता था या घर में कोई मांगलिक काम होता था, मिट्टी की फर्श होती थी तो पहले उसे गाय के गोबर से लीपा जाता था, फिर उस पर कोई धार्मिक अनुष्ठान होता था। गाय के गोबर से लीप देने का मतलब है कि वहाँ के जितने हानिकारक बैक्टीरिया हैं, विषाणु हैं, सब गोबर से समाप्त हो जाएंगे। इसलिए आज के दिन जो गोबर आंगन में इकट्ठा करके और उसका जो पर्वत बनाया जाता है वो भी उसी का एक प्रतीक है, क्योंकि सनातन धर्म पूर्ण रूपेण तथ्यपरक आधारों पर आश्रित है। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए अब आगे बढ़ रहे हैं, बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। तो आज मिथुन राशि वाले govardhan puja पर भगवान श्री कृष्ण की कैसे पूजा करें, क्या उन्हें भोग लगाएं, किस खास मंत्र का जाप करें, चले जानते हैं।
देखिए, मिथुन राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आज govardhan puja पर आपको विधिवत भगवान श्री कृष्ण का अभिषेक करना चाहिए, उन्हें नए वस्त्र धारण करवाने चाहिए, मुकुट धारण करवाने चाहिए और उसके बाद उन्हें दिव्य धूप दीप नैवेद्य से पूजा करके उनके लिए आपको भोग सामग्री अर्पित करनी चाहिए, जिसमें आपको माखन मिश्री तो जरूर रखना चाहिए, साथ में काजू की मिठाई भी आप अर्पित कर सकते हैं, गेहूं के आटे की बनी हुई पंजीरी या हलवा और तुलसी का पत्ता का भोग लगा सकते हैं। सुगंधित और सुवासित जल भगवान कृष्ण को आचमनी के रूप में आप प्रदत्त कर सकते हैं। अगर आपको मंत्र आता है तो आप 5 बार मंत्र पढ़ के आचमनी गिराएं। ओम प्राणाय स्वाहा, व्यानाय स्वाहा, अपानाय स्वाहा, उदानाय स्वाहा, समानाय स्वाहा। ये आचमनी के लिए 5 मंत्र हैं। अगर नहीं तो एक चांदी की गिलास में सुवासित जल भरकर उनके पास आप रख दीजिए और उसके बाद एक पान के पत्ते का बीड़ा बना करके उनके लिए मुख शुद्ध्यर्थम तांबूल पुंगी फलम समर्पयामि। यद पुरुषेण हविषा देवा यज्ञमतन्वत बसंतो स्यासी दाज्य ग्रीष्म युद्धम शरद्धवि मुख शुद्ध्यर्थम तांबूल पुंगी फलम समर्पयामि। उसके बाद कपूर से विधिवत आरती करिए। ओम कृष्णाय नमः, ओम क्लीम कृष्णाय नमः, इस मंत्र का पूरे दिन जप करिए।
आज मिथुन राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि गाय को बेसन से बनी कोई भी चीज़ आपको जरूर खिलानी चाहिए, इससे आपको पुण्य मिलेगा और घर की दुख दरिद्रता का समन होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि वाले आज govardhan puja पर भगवान कृष्ण की पूजा कैसे करें, उन्हें क्या भोग लगाएं, किस खास मंत्र का जाप करें, जानते हैं कर्क राशि के लिए।
देखिए, अगर आपकी कर्क राशि है तो मैं आपसे कहूँगा कि आज प्रातःकाल से ही खूब तैयारी करके govardhan puja की, भगवान कृष्ण का विधिवत जितना हो सके षोडशोपचार पूजन कीजिए और पूजन करने के उपरांत धूप दीप जब जल जाए तो दिया जलाने के बाद हाथ धो लीजिए और एक सुंदर सी पीतल की थाली में भगवान को जितने प्रकार का नैवेद्य आप अर्पित कर सकते हैं वो सब रख करके उसमें मेवे की बर्फी हो, उसमें नारियल की कोई मिठाई हो, लाल रंग का कोई फल हो, माखन मिश्री हो, तुलसी का पत्ता हो, ये और एक चांदी की बांसुरी हो, ये सब चीज़ें आपको भगवान श्री कृष्ण के सामने प्रस्तुत करना चाहिए, अर्पित करना चाहिए। और उसके बाद एक पान का पत्ता भी चढ़ाना चाहिए और कपूर से आरती करनी चाहिए। और आज द्वादशाक्षर मंत्र का बहुत बड़ा महत्व है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अगर आप वैष्णव संप्रदाय से दीक्षित हैं और आपको दीक्षा में ये मंत्र मिला है तो आज के दिन अगर इस मंत्र का आप बारह हजार जप कर लें तो आपके अंदर जो प्रकाश महसूस होगा उसे आप ही उस आनंद को समझ पाएंगे, वो वाणी का विषय नहीं होगा। लेकिन अगर आप सामान्य गृहस्थ हैं तो कम से कम एक सौ आठ बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय जरूर बोलिएगा। और आज कर्क राशि के जातकों को चाहिए कि गाय को कुछ अन्न तो खिलाएं ही, साथ में अगर हरी चरी मिल जाए तो उसे भी उसे खिलाने की कोशिश करें। जय मां विंध्यवासिनी।